साथियों नमस्कार, मैं हूं एडवोकेट ASHOK चौधरी। साथियों आज अपन बात करेंगे भाई क़तर से रिलेटेड। दोहा क़तर ने आज की 23 अप्रैल है, कल की डेट में 24 अप्रैल को आपका इस्लाम धर्म में जो अपडेट आ रही है कि रमज़ान अभी वो चांद दिखाई दे दिया है, तो कल से रमज़ान स्टार्ट हो जाएंगे। तो इससे पहले आप बात कर लेते हैं साथियों कोरोना से रिलेटेड। तो भाई कोरोना की स्थिति अभी डाउन ही चल रहा है, क़तर में भी हाई रेड सिग्नल पे है, 7,700 प्लस अभी तक वहाँ पे पॉजिटिव पाए गए हैं। डेथ का रेशियो बहुत कम है, 10 ही अभी तक डेथ बता रही है गवर्नमेंट के आंकड़े जो निकल के आ रहे हैं, उनमें से जो 750 प्लस हैं वो रिकवर अभी तक हो चुके हैं। ये तो कोरोना से अपडेट है। कल 24 अप्रैल से आपका जो मुस्लिम समाज में जो इस्लाम में रमज़ान है वो कल से स्टार्ट हो रहा है, तो अभी आज आज चांद दिखाई दे दिया है। तो मुस्लिम भाइयों को रमज़ान आपको बहुत बहुत मुबारक हो। और रिक्वेस्ट सरकार ने भी करी है और मैं भी मेरे माध्यम से रिक्वेस्ट करना चाहता हूं साथियों की मस्जिदें क़तर में बंद रहेंगी, आप सबको पता है। क़तर की जो एक मेन मस्जिद है वो चालू रहेगी, जिसमें दो टाइम शायद नमाज़ पढ़ी जाएगी, बाकी की मस्जिदें सब बंद हैं। घर पे ही आपको अपना रमज़ान से संबंधित जो आपकी नमाज़ होती है उसका इबादत करनी है आपको। सोशल डिस्टेंसिंग के माध्यम से रफ्तार पार्टी वगैरह नहीं करनी है, ये गवर्नमेंट ने आदेश आप लोगों को दिए हैं, आपको इन चीज़ों का पालन करना चाहिए कोरोना की महामारी को देखते हुए। आगे हम बात करते हैं साथियों, क़तर की तरफ से इतना कोई खास अपडेट आया नहीं है। जो रमज़ान से रिलेटेड मैंने आपको बता दिया, आपको रमज़ नमाज आपको घर से अदा करनी है, घर से बाहर नहीं निकलना है, मस्जिद नमाज क़तर की बंद रहेगी। और अच्छी न्यूज़ निकल के आ रही है कि गवर्नमेंट ने आज 23 अप्रैल को कुछ कैदियों को रिहा किया गया। अब कितने कैदी रिहा किए हैं उनकी संख्या मेरे पास अभी तक है नहीं, लेकिन अच्छी बात है भाई, जो बंदे थे बेचारे उनको आदेश मिल गया कि भाई आप घर जा सकते हो। सऊदी ने भी कैदी रिहा किए हैं, दुबई ने कैदी रिहा किए हैं, आज क़तर ने भी कर दिए। अब कितने किए वो मेरे पास अभी उनका डेटा नहीं निकल के आ रहा है। और साथियों आगे आपका क्वेश्चन होगा सर टिकट का क्या होगा, तो मेरे भाई टिकट का तो आप समझ लीजिए क्या होने वाला है। 3 मई तक तो कोई संभावना नहीं है और जिस तरह से आंकड़े बढ़ रहे हैं, मैं आपको निराश नहीं करना चाहता, आप बोलोगे सर डरा रहे हो ये, लेकिन मुझे गड़बड़ लग रहा है भाई, साथ साथ बता दूं 3 मई तक तो कोई चांस नहीं है। कितने भी वीडियो देख लो, कोई भी कुछ भी बोल दे, लेकिन नो चांस, ठीक है ना। तो बस यही छोटी सी अपडेट, दो चार अपडेट दी क़तर से रिलेटेड मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर दी। बाकी क़तर की कोई ज़्यादा अपडेट है नहीं, आगे नेक्स्ट में जैसे मेरे पास कोई अपडेट आती है मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। वीडियो अच्छा लगे लाइक करें, शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि हर रोज़ आपको विदेश से रिलेटेड सही जानकारी, मोटिवेशनल वीडियो यहाँ पे मिलता रहे। जय हिंद, वंदे मातरम।